हर्यान विवासी, दूद उत्पादक भाहियो भैनो, सबसे पहले तुम्हें आज आप सबको बहुत ये पवित्र उत्षव शिवरात्री किश मंगल कामना आपको देता हो। और वैसे भी हम सब दूद उत्पादक हैं और हम समय समय पर इस दूद के बहुत व्यूव करते हैं लेकिन धर्मिक होने के नाते से हमको ये भी पता है कि इस दिन शियुलिंग पर भी दूद अरपित किया जाता है। और दूद अरपित करने वाले हमेशा अपने पशुओं के प्रती मंगल कामना करते हैं कि वो दूदादारी पशु हमारे सुरक्षित रहें निश्ची दूर्प से आप में से बहुत लोगों ने आज श्रीवलिंग पर दूद चढ़ाया होगा कुछ चढ़ा रहे होंगे के यंशी कहाओध है है कि देशा में देश हवियाना जित दूद यहिका खाणा हम हर्याना के लोग कर देश और दुनया में प्रसिद्ध है तो अपने खान-पां से अपने दूद और यहीं से हम जो इसका सेवन करते हैं शारी बलके नाते если हमार्या अच्छा şöyle बहलए ऐा अ होता है और ये जो दूद का काम करने वाले हमारे ग्रामिन ख्षेतर के किसान अपनी आय को बढ़ाने के लिए दूद का उत्पादर करने के लिए पशु रखते हैं और युवाँ खास करके जो बेरोजगार हैं अपने रोजगार को प्राप्त करने के लिए इस विवसाय में तेजी से आ रहे हैं ग्रामिण अर्फवस्ता को सुद्रड करने के लिए और युवाओं को रोजगार के लिए हमने भी सरकार की और से बहुत सी युजनाय बनाई हैं और जो डेरी हैं इस डेरी उनिट को हाई टेक डेरी उनिट के और भी हम ले जा रहे हैं मेरा मानना है कि ज इसलिए आज के इस यूग में इस दूद के वफसाय में जुड़े लोगों को अपने परिवार को पालन करने के लिए बहुत सहयोग हो रहा है जैसा हमारा किसान है सहयोग से भूमी जोद ये छोटी होती जा रही है और जब जोट छोटी होगी तो वेकल्पिक साधन इसकी भी आशरता है तो उसको तलाशने के लिए अतरिक्त वफसाय के रूब में ये जो दुद उतपादन का वफसाय ये हमारे किसानों के लिए किरामि हाई टेक और मिनी डैरी इसका जो प्योग होगा इस से रोजगार के अवसर उसके बढ़ेंगे इस योजना के अंतरगत हम दस दुदारू पश्यों तक की मिनी डैरी खोलने के लिए पश्यों को पश्यों की लागत का पचीस प्रश्य सबसीड़ी दी जाती है अनुसुच इस से अधिक दुदारू पश्यों की हाई टेक डैरी स्थापित करने के लिए ब्याज में छूट दी जाती है वर्तमान सरकार के कारेकाल में हमने अभी तक 13,244 डैरियां ये स्थापित कराई हैं जैसा हम जानते हैं कि डैरी उद्यों खोलने के लिए जो मुख्यरूप से जिन बातों की आवशक्ता होती है उसमें उच्छ कोटी के नसल इसके जो पशु हैं इनकी आवशक्ता रहती है दूद यानि डैरी इकाई स्थापित करने के लिए हमको पूंजी की भी आवशक्ता होती है दूद की खरीद और प्रोसेसिंग की यवस्ता समुझित हो इसकी आवशक्ता रहती है पशु बिमार हो उसके इलाज के लिए पशु चिकित्सा के सुधाएं और अनुसंदान ये भी आवशक्ता होती है और इन सब से उपर कभी आकसमात कोई दुरगटना हो जाए हमारा पशु मानो कहीं हानी हो जाए तो उस हानी की पूर्ती के लिए बीम हमारे हाँ भैसों के नाते से जिस हम देखते हैं उसकी नसल मुरा नसल के जो भैस है वो सामनेता अच्छी मात्रा में पाली जाती है दूद भी अच्छा देती है ये बहुत प्रसित है हर्याना नसल की गाय की अपनी अलग पैचान है इसके इलावा राठी साइवाल और गी पैचीर काय को भी हर्याना में पाला जाता है हमारी देशी नसल के पशुदन की खासित है कि कई प्रतिकूल प्रसितियों में ये उनका सामना कर लेती है और सुरक्षित रहती है पशुपालन के लिए जो पूझी के आवशकता होती है तो इस पूझी की आवशकता को भी गाय भैस बेड़ बकरी और सुर पालन के लिए हम उनका यानि पशुपालन के खान करेड़ कार्ड का उप्योग करते हैं अभी तक एक लाग साथ हजार रुपे का जो रिण है इस कार्ड पर मिलता है बिना किसी को लेटरल स्कूरिटी के और प्रयाप्त मातरा में किसानों क को इसका लाब हुआ है एक लाग चम्वन अजार पशुदन किसान करेड़ कार्ड बैंकों दोरा स्कूरिट किये गए हैं और इसके लिए लगातार इस कम को आगे बढ़ने के लिए भी हम सबसे अपील करते हैं बैंकों से रिन की सुईदा मिले इसकी भी बाचितम करते हैं ताकि किसी को रणे लेने में कोई दिक्कत ना आए मित्रो भायो भेनो हम जानते हैं कि इसकी हमारे दूद के उत्पादकों की उत्पादों की विक्री के लिए हैने एक प्रकार से सैकारी अंदोलन इसकी भी बहुत बड़ी भूमिका है अपने हाँ जैसे वीटा का उदाहन हम लेते हैं तो वीटा इसके प्रोड़ट सेकारी अंदोलन में से ही निकल करके आगे बड़े हैं आगर हम बड़ा उधान लेते हैं तो अमूल जैसा एक जो ब्रैंड है ये देश और दुनिया में कितना तेज गति से फैला है तो इस अमूल के ब्रांड का उदाहन भी हमार करना चाहते हैं लेकिन घर में उनके पस जगा नहीं होती है पशु बानने की तो ऐसे गाओं गाओं में हम इस परकार के जैसे गुजरात में पशु होस्टल बनाए गए हैं ऐसे हम सांजा डेरी का उप्योग करेंगे ताकि किसान एकी स्थान पर जो हमारे पशु पालक हैं एकी स्थान पर जो कॉमन जगा होगी सरकार दोरा उपलब्द कराई जाएगी उसमें कोर्परटिव तरीके से उसका उप्योग करेंगे और अपना व्यवसाय जो है चला पाएंगे हमारी सेकारी दूद समीतियां इनका भी जाल बिचा है जो गाओं गाओं में जाकर के दूद खरीद करते हैं 3300 के लगवग सेकारी दूद समीतियां प्रदेश में हैं जो दूद की प्रोसेसिंग के लिए 6 मिल्क प्लंट के लिए दूद प्रोसेसिंग की शमता जिसकी 9 लाग लीटर है इतना दूद प्राप्त करते हैं हम लोगों ने जो दूद उत्पादक हैं उनके देखा कि उनके लिए बाजार बहुत बड़ा बाजार दिल्ली का बाजार भी उपलब्द है हजारों की संखा में प्रति दिल लोग जो हैं दूद लेकर दिल्ली की मार्केट में जाते हैं और वहां बेच करके आते हैं ये दू रुपया प्रेसी लीटर ये प्रोसान राशी भी दी जाती है और इसका बहुत लाग हमारे दुग्द उत्पादकों को होता है दुग्द उत्पादक के परिवारों की खुशाली इसका भी ध्यान दखते हैं उनके बच्चों के लिए शिक्षा के अंदर जो आठवी दस्वी और बार्वी कक्षा में पढ़ते हैं और अच्छे ников्रापत करते हैं उनको मासिक चात्र बुटि आर दस्वी के बालकों के लिए टी सु रुपया और बार्वी के बालकों के लिए ग्यान दुग्द उत्पादकों के बच्चों को एक करोड़ छासी लाक रुपे की चात्र यह अभी तक दी जा चुकी है हम सब यह भी जानते हैं कि दूदारू पशू इसकी जो कीमत है यह बहुत अधिक होती है लगन अक्समात किसी दुखटना के कारण से यदि किसी पशू की मृत्व हो जा तो उसका नुकसान होता है इस नुकसान की भरकपरपाई के लिए भी चोटे पशू का पच्चीस रुपया प्रीमियम दे कर बीमा करवा सकता है अनुसुची जाती के पशू पालकों के लिए यह भीमा की राशी जो उसके लिए शुल्क की राशी यह जिरो है अर्थाद बीमा मुफ्त में कराया जाता है अभी तक आठ लाक बावन हजार ऐसे पशू का पिमा यह किया गया है मेरा आपसे अनुरोध है कि आप भी सब जो भी पशू खरीते हैं उस पशू का पिमा अवश्य कराएं इसी प्रकार से जो हमारे सेकारी दुग्द समितियों के पशू जो हमारे दुग्द उतपादक बंदू है अगर किसी दुर्गटना में उनका नुकसान कोई हो जाए मृत्य हो जाए तो उसके लिए भी हम पाँच लाख रुपया एक बीमार आशी उसको मिलती थी अब उसको बढ़ा करके हमने दस लाख रुपया कर दिया है इस योजना के अंतर कदवी बहुत लगों को लाब मिला है लगबग तीन क्रोड दस लाख रुपया कर लाख ये दिया जा चुका है मित्रो हम तो यही कहेंगे कि पशु जो है हमारा जो दूद देता है कि हमार लिए एक हमारा परिवार का जैसे सदस्य होता है उस प्रकार से हम अपने पशु को रखते हैं उसके देखबाल करते हैं विदेशों में बले ही परिवार का उसको साथ ही मानते हैं परिवार का सदस्य मानते हैं उसकी पूजा भी करते हैं जैसा हमारे हम माननेता है गाय की पूजा करते हैं गाय को मानते हैं तो इस प्रकार से पशु के साथ हमारा जो विवहार जिस प्रकार का हम रखते हैं निश्यत रूप से इस देखा जाए परिवार में छोटे से लेकर बड़ा तक देखती यानि मनुश्य ही है जो बच्पन से लेकर के और जीवन प्रियंत दूद का उत्मादन करता है वरना कोई भी अन्य जीव के और बच्पन में तो जो दूद पीते हैं लेकिन बच्पन के बाद दूद पीना वो छोड़ देते हैं जबके मनुश्य बच्पन से लेकर और विदरवस्था तक जीवन प्रियंत दूद का उत्योग करता है तो जहां दूद कितनी ही हमारी मेत्पुन एक एक विवस्था है एक हमारी आवशक्ता है इसको पूरा करने के लिए हमको छोटी छोटी बड़ी बड़ी सब इकाईया इसका यानि स्थापना करनी चाहिए और इसको आगे बढ़ावा देना चाहिए सरकार बढ़ावा देने के लिए बहुत से कारकम करते हैं दूद उत्पादकों की कम्पिटिशन उनकी प्रत्योगता बढ़े ज़्यादा ज़्यादा दूद उत्पाद यानि पश्यूद वाले उनके यहां पर आएं तो उसके लिए बहुत से मेले लगाते हैं बहुत से प्रत्योगताएं करते हैं इनाम भी देते हैं तो इसका अर्थ यही है कि हम सब लोग व्यवसाय के नाते खास करके किसान जो है वो अपने व्यवसाय के साथ-साथ दूद के व्यवसावा को अच्छा यानि उसको उप्योग करें और उससे दूद अगर बढ़ेगा तो हमारे गरीब परिवारों की आये भी बढ़ेगी और हम लोग अपने इस दूद की आवशकता को पूरे समाज के लिए प्याप्त रूप से एक परकार से और उसका उप्योग कर सकेंगे उसका प्रबंद कर सकेंगे वैसे हमारे प्रदेश की दूद की जो उत्पादन ख्षमता है आसपास के सभी राज्यों में मैं समझता हूँ हम दूसरे तीसरे स्थान पर हैं लेकर हम प्रतन करके कैसे प्रतन स्थान पर आएं इसकी और भी आगे बढ़ने के लिए आप और हम सब मिल करके इस काम को करेंगे मित्रो हमने छोटी जो डेरी है और खास करके देशी नसल इसको बढ़ने के लिए गों सभर्दन की रिष्टी से भी तीन से पाँच गाउं की डेरी लगाने वाले पशुपालकों को पचास परिसर का अनुमदान अलग से देने के नई योजना भी बनाई है और इसके आतरिक जिन परिवारों की आये बहुत कम है ऐसे परिवारों को अलग से मुख्यमंत्री अंत्योदे परिवार योजना के अंतरगत कैम्प लगा करके उनको बुलाया जाता है और उनसे इस योजना के अंतरगत पुरूग आगे बढ़ें तो इस विभाग की और से योजना का लाब दिलाने के लिए भी प्रतन किये जाते हैं अभी तक साथ हजार के आसपास ऐसे युवक हैं जिनोंने इस योजना को प्राप्त करने के लिए और स्विकृति दी है हम लोग ने उनके नाम बैंकों में भेजे हैं 20,000 से अधिक आवेदकों को रोजगार के लिए रिन मिल भी चुका है तो इस प्रकार से हर दिश्टे से हम लोग इन चीजों को आगे बढ़ाने के लिए और कोई ना कोई कारकम आगे चला रहे हैं आप भी कोई ना कोई अच्छा सुझाव हमको दे सकते हैं अच्छा सुझाव देने के लिए कास करके पश्यूपाले ने भाग की और उसे एक नंबर जारी किया गया है आप उसको नोट करना चाहें कर लें उसका जो नंबर है पिचाण में 001122261 इस पर हम अपनी बात बता सकते हैं कोई सुझाव दे सकते हैं आपकी कोई कट्राई हो इसके से भी अवगत करा सकते हैं दूद की बनी वस्तुएं ये तो हमारे हां बहुत एक से बढ़कर के पूरे हर्यणा में अलग लग स्थानों पर हम जैसे देखते हैं बहुत मशूर चीज़े हैं खास करके मैं नाम लेना चाहूंगा हांसी के पेड़े सर्व दूर परसिद्ध हैं रिवाडी की वर्फी दूर दूर तो भेजी जाती है भले ही दूर से बरी नहीं है लेकर गुहाना का जलेव ये भी स्वादिस्ट आइटम के नाते से दुनिया में परसिद्ध हो चुका ह तो ऐसे अच्छे अच्छे उत्पाद ये हम अपने घरों में भी बना सकते हैं एक विशेश बात जो इसमें बहुत प्रसनता का विशे हमको लगता है कि घरों के अंदर हमारे यहां बहने माताएं हमारी बेटियां वो भी पशुपालन के काम में बहुत अगणी रहती हैं उसका पशुप के पालन में सहता करना उसका दूद निकालना और बाद में उस दूद से जो प्रड़क्ट बनते हैं घर के अंदर घी बनाते हैं दही होती है लसी होती है ऐसे उत्पाद भी जो बनाते हैं उसका भी अपने आप में इस अर्थ वस्ता को बढ़ाने में योग साई आदी ये बना करके हम छोटी-छोटी मार्केट कोई दूद उत्पादरों के संग्ठन ये भी बना सकते हैं जैसे हमने किसानों के किसान उत्पादक संग्ठन बनाये हुए हैं इसी प्रकार से दुग्द उत्पादक संग्ठन ये बना करके भी और अपने उत्पाद की ब गुबर भी है, गुवका, मूत्र भी है, ये चीजे भी औशदी में भी काम आती हैं, और जब एक खाद इसनाते से इसका उपयोग होता है, तो गाय के इन चीजों का उपयोग अब उत्रो उत्र बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि हम रासाइन खाद की वज़ा है, जब एक ख अरियाना में कुछ जिले, पानी की चपेट में आये, बाढ़ आगे थी, और बाढ़ आने से ना केवल नागरिकों को अस्विदा होई, बलके हमारे गाव में जो पशू थे, उनको भी बहुत प्रशानी का सामना करना पड़ा, हमने सभी डिप्टी कमिशनर्स को ये दिये हैं कि जहां परिवारों के लिए, नागरिकों के लिए हमको उनके खाने के लिए, पीने के पानी की विश्था करनी है, वहीं पशू के लिए, चारे के विश्था भी करनी है, और सभी जो हमारे डिप्टी कमिशनर्स है, इसके विश्था कर रहे हैं, तो मैं ये जानक पूरा इस बात का वरोसा दिलाता हूँ कि इन डेरी काईयों की स्थापना के बाद हमारे जो परिवार हैं जिनको आर्थिक आउश्रता हैं वो पूरी होंगी और हम अपने समाज को हरियाना जहां पूरे देश में बड़े राज्यों के अंदर प्रतिव्यक्ति आये के अंदर सबसे आगे हैं लेकिन फिर भी हमने जो बीपिल की रेखा एक लाख असी जा रखी है और हमारे जो अंतियोदे परिवार एक लाख रुपए वार्शी का आये के हैं इसको दोनों को पार करके हम बीपिल से उपर सब को लेकर जाएं उनकी आये कैसे बढ़ाई जाएं पैरों बढ़ेगी हमारा स्वास्त भी ठीक रहेगा बच्चों की पढ़ाई लिखाई वो भी ठीक रहेगी परिवार हमारा फलेगा पूलेगा इन्ही शुब कामनों के साथ मैं आपको पुना बहुत बहुत शुब कामना देखाएं